भारती फिल्म इंडस्ट्री यानी बोलीवूड दुनिया की दूसरी बड़ी इंडस्ट्री है बोलीवूड में तमाम एक्टर और एक्टरस पोरी दुनिया और बोलीवूड में खासी शुहरत रखती है भारत के अंदर होने की वज़ा से इस इंडस्ट्री के अंदर हर रंग और हर मज़िब से तालुक रखने वाले अफराज शामिल है इसी तरहां आज बोली वुड में एक्टरस की एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जिनका नाम तो हिंदू है मगर बो दरसल एक मुस्लिम है आज हम दस ऐसी ही भारती अदाकाराओं के बारे में बात करेंगे जो रहती तो भारत में है लेकिन उनका तालुक दिन इसलाम से है वीडियो का आगास करने से पहले नए आने वाले तमाब दोस्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर फर्स टाइम हैं और आपनी अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए नमबर एक नोरा फातिही अपनी खुबसूरती और डांस से पूरे भारत पर राज करने वाली नोरा का जनम कैनिड़ा में एक मुसल्मान घराने में हुआ नोरा के वालिदेन का तालुक दिन इसलाम के साथ है नोरा पिदाईशी एक मुसलिम है एक इंटर्वियो में नोरा बता चुकी है कि आज तक वो दिन इसलाम पर ही काइम है नास्टिन इस वक बोलीवुड में नोरा का डांस सबसे जादा पसंद किया जाता है नोरा ने बहुत ही कम वक्त में बोलिवोड में अपनी एक अलग ही पहचान बनाई नमबर दो आलियाबट नास्टिंग आप में से बहुत ही कम लोग ये जाते हूंगे कि आलियाबट की वालिदा एक मसलिम है शारी के बाद आलिया बट के वालिद ने भी इसलाम कबूल किया था बच्पन से ही आलिया बट अपनी वालिदा से दीने इसलाम को सीखती आ रही है और वो इस पर अमल भी किया करती थी आलिया बट बॉलिवुट की एक जानी मानी अदाकारा है इन्होंने बॉलिवुट की कई फिल्मों में काम करके खुब नाम कमाया आलिया बट ने रन्वीर कपूर से शादे की जो खुद भी एक बॉलिवुट के बहुत बड़े स्टार हैं और एक हिंदू है इस वक्त आलिया बट की जिन्दगी में कोई भी रंग दिन इसलाम का नसर नहीं आता नमबर तीन करीना कपूर खान बॉलिवुट की मुश्वर फिल्म अदाकारा करीना कपूर को तो आप जानते ही हैं करीना कपूर का जनम तो एक हिंदू फैमली में हुआ मगर 2012 में बॉलिवुट के स्टार सैफ अलिखान से शादी करने के लिए इन्होंने इसलाम कबोल कर लिया लेकिन इस वक्त दीन इसलाम का कोई भी पहलू उनकी जिन्दगी और उनके बच्चों की जिन्दगी में कहीं भी नजर नहीं आता करीना कपूर बॉलिवुट की मशहूर और जानी मानी अदाकारा हैं बॉलिवुट की दुनिया में ये अपनी एक अलग ही पहजान रखती हैं नबर चार केतरीना कैफ बॉलिवुट की मशहूर अदाकारा केतरीना कैफ का जनम भी एक मसलिम घराने में हुआ केतरीना कैफ की वालिद का नाम मुहम्मद कैफ है जो के एक मुसल्मान है जिबके केतरीना कैफ की वालिदा का जनम एक इसाई खानदान में हुआ आपको बताते चले कि कतरीना कैफ होंकोंग में पैदा हुई और कतरीना कैफ ने अपना बच्पन एक मुसल्मान की तरहा गुजारा। कतरीना कैफ भी पेदाशी तोर पर एक मुसल्मान है। कतरीना कैफ ने बॉलिवुड में आकर दोलत के साथ साथ शोहरत भी कमाई और इस बोलिवुट में वो अपनी एक अलग ही पहचान रखती हैं नबर पांच सारा अली खान सारा अली खान बोलिवुट के स्टार सैफ अली खान और अदकारा अमरीता सिंग की बेटी हैं सारा अली खान का जनम भी एक मुस्लिम घराने में हुआ सारा अली खान भी पेदाशी तोर पर एक मुस्लिम है सारा अली खान बोलिवुट की एक नए उबरती हुई अदाकारा है सारा अली खान ने बहुत ही कम वक्त में बोलिवुट में अपनी जगा बना ली इस वक्त सारा अले खान का मज़िव क्या है इस हवाले से कोई भी कुछ नहीं जानता नमबर च्छे नर्गिस फखरी बोलीवुट की मशूर और काबिल अदकारा नर्गिस फखरी का जनम नू योर्क के एक मुस्लिमान घराने में हुआ नर्गिस की वालिद का नाम मुहम्मद फखरी और वालिदा का नाम मारिया फखरी है नर्गिस फखरी भी अपना बच्पन एक मुस्लिम के तोर पर गुसार चुकी है और वो अपनी फैमली के साथ नू योर्क में ही रहती थी नर्गिस फक्री बॉलिवूड में फिल्मों का सपना लिए भारत आ गई और बॉलिवूड में कदम रखा और कई फिल्मों में अपनी खुब सूरती और अदाकारी के जल्वे बखे रही नमर साथ जरीन खान बोलिवूट की मशूर अदाकारा जरीन खान एक मुसल्मान घराने में पैदा हुई जरीन खान का तालुब एक मुसल्मान पठान खानदान से है यूं तो जरीन खान में बहुत से फिल्मों और ड्रामों में काम किया लेकिन बोलिवुट की बड़ी अदाकाराओं में जरीन खान का नाम शामिल नहीं नमबर आठ शुरूती हसन बोलिवुट की खुबसूरत और कमाल अदाकारा शुरूती हसन की वालिद का नाम कमल हसन है कमल हसन एक मुसल्मान है और शुरूती की मा एक हिंदू है शुरूती हसन का अपने एक इंटरव्यू में कहना था कि बच्पन से ही इसलाम और हिंदुमत को वो बहुत जादा पसंद करती हैं और आज भी वो इनी दोनों पर अमल करती आ रही हैं शुरूती हसन बोलीवूट की एक चानी मानी अदाकारा होने के साथ साथ एक मोडल भी है नमबर नो हुमा कुरेशी हुमा कुरेशी बोलीवूट की एक चानी मानी अदाकारा हुमा कुरेशी भी बोलीवूट की उनी अदाकाराओं में से एक है जो मुसल्मान है हुमा कुरेशी के वालिदा का नाम सलीम कुरेशी है सलीम कुरेशी एक बिसनसमेन है हुमा कुरेशी की वालिदा का नाम आमना कुरेशी है जो हाउस वाइफ है यानि हुमा कुरेशी कभी पूरा खांदान दीन इसलाम के मताबिक अपनी जिन्दगी गुसारता है तो दोस्तों ये थी बोली वुट की वो अदाकाराईं जिनका तालुक दीन इसलाम से है